आपका HISTORICA में स्वागत करता हूं। आ, मैं UPSI mock test paper two one zero zero six का सॉल्यूशन कराने जा रहा हूं। इसका इसका पीडीएफ फाइल नीचे डिस्क्रिप्टिव में आ, नीचे लिखा हुआ है, आप इसको नोट कर सकते हैं और पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन या वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस वर्ष दो हज़ार अठारह का आयोजन स्थल क्या था? तो इसका उत्तर होगा मॉरिशस। और याद रखिएगा दो हज़ार उन्नीस में नहीं हुआ था, ये दो हज़ार अठारह में हुआ था और इसकी राजधानी पोर्ट लुइस में हुई थी। इसका दूस एक चीज और याद रखिएगा, अगर आपसे पूछता है कि विश्व हिंदी सम्मेलन कब मनाया जाता है तो याद रखिएगा इसका दस जनवरी। अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है? तो जो नहीं बोली जाती है वो है मैथिली। मैथिली बिहार में बोली जाती है, बिहार की क्षेत्रीय भाषा है ये। अगला प्रश्न बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध आपको चुनना है। याद रखिएगा चार विकल्प दे रखे हैं, कभी भी या, याद रखिएगा अगर बड़ी ई की मात्रा आती है तो उसका आंसर कभी नहीं होता, क्योंकि ये उपसर्ग होता है और उपसर्ग में हमेशा जितने भी संस्कृत के बाह्य उपसर्ग हैं उनमें से हमेशा जो भी होगा वो छोटी ई की मात्रा ही होती है या छोटा ऊ होता है। तो उस हिसाब से देखें तो हमारा आंसर बी होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन फोर है अवशिष्ट। अवशिष्ट कैसे लिखते हैं, इसमें देखिएगा फोर्थ में इसका आंसर बी है, इसमें कुछ ज्यादा आपको बताने की जरूरत नहीं है, अवशिष्ट आंसर का आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा पांचवा, निम्नलिखित शब्द समूह में से देशज शब्द का उदाहरण क्या है? तो इसमें देखिएगा पहली चीज को आपको यह पता होना चाहिए कि कौन से शब्द देशज कहलाते हैं। वह शब्द कौन से शब्द देशज कहलाते हैं? वह शब्द जो हमारे हूबहू हमारे गांव देहात से लिए गए हैं उन शब्दों को हम देशज कहते हैं। जैसे चेला है, चेला की बात करूं तो ये तुर्की है, अनानास है ये आपका पुर्तगाली है। तो इसका जो सही आंसर होगा सी, पैसा और वोट। अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं, निम्नलिखित शब्द समूहों में से विदेशी शब्द का उदाहरण है। विदेशी का मतलब होता है कि वह शब्द जो हमारे विदेशों से भाषाएं आई हैं या विदेशों से उसको ग्रहण किया गया है, जैसे डॉक्टर, अस्पताल, रेल, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं, या आप उसको कह सकते हैं अलमारी, अलमारी एक पुर्तगाली शब्द है। सेम उसी प्रकार से इसका आंसर होगा डी। डी आपका एहसान और कमाल, ये दोनों, एक एहसान अरबी है और कमाल भी अरबी है, ये दोनों के दोनों हमारे विदेशज हैं। अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं, आ, हल्दी शब्द का तत्सम। तत्सम वो शब्द होते हैं तत्सम वो शब्द होते हैं जिनको संस्कृत से हूबहू हम अपने वर्तमान में उसका यूज कर रहे हैं, हिंदी भाषा में इसका यूज कर रहे हैं, उनको हम तत्सम कहते हैं। और इसी का दूसरा रूप होता है तद्भव। जो तद्भव होता है तत्सम का ही एक विकार होता है, चेंज होता है। हल्दी यहाँ पे पूछा है, हल्दी का जो तत्सम होगा हरिद्रा होगा, हरिद्रा से ही ये निकला हुआ है हल्दी। अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं, निम्नलिखित प्रश्नों में से आपको ये चुनना है कि समानार्थक शब्द कौन से हैं। याद रखिएगा समानार्थक और पर्यायवाची थोड़ा सा इसमें अंतर होता है। जैसे यहाँ पे पूछा है कि स्वच्छ, स्वच्छ शब्द का समानार्थी क्या होगा, तो याद रखिएगा इसका आंसर निर्मल होगा। ये ज लगा है, ज का अर्थ याद रखिएगा जल से होता है, द से संबंध इसका बादल से होता है। पंकिल का मतलब होगा कीचड़, ठीक है, तो इसका आंसर स्वच्छ का हो जाएगा निर्मल। अगला देखिएगा ग्रीष्म की बात करते हैं। ग्रीष्म में होगा गर्मी, तपन का मतलब होता है उष्मा से संबंधित है, वर्षा और पावक। अगले प्रश्न की तरफ देखिएगा, दिए गए प्रश्नों में विलोम शब्द का चयन कीजिएगा। और पहला है दसवां ओजस्वी। ओजस्वी का शक्तिशाली होता है, तो यहाँ पे हमें विलोम चुनना है, तो इसका आंसर होगा निस्तेज। अगला देखिएगा परमार्थ। परमार्थ है ये सबको पता होगा, ये कुछ आए हुए क्वेश्चंस भी हैं। स्वार्थ, ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हमेशा परीक्षा में पूछे जाते हैं, इन्हीं प्रश्नों में ही ये परमार्थ, परमार्थ का होता है स्वार्थ। अगला देखिएगा, वाक्यांश के अर्थ को व्यक्त करने वाला सही शब्द दिए गए विकल्पों में से चुनिएगा। शक्तिशाली, दयालु, शांत, धीर और योध नायक के एक शब्द होगा धीरो दांत, इसका आंसर सी होगा, ठीक है। जो प्राण से सिद्ध ना हो सके, जो प्राण से सिद्ध ना हो सके उसका आंसर होगा अप्रमाण, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके, माफ कीजिएगा, तो इसका आंसर होगा अप्रमाणित, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गुणवाचक है? गुणवाचक याद रखिएगा, गुणवाचक, जो गुणवाचक हम हमें ढूंढना है, तो अगला देखिएगा यहाँ पे गुणवाचक में देखिएगा यहाँ पे दे रखा है कि जो प्रमाण, जो निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक है, तो याद रखिए कपटी, जो कपटी होगा ये यहाँ पे उत्तर होगा इसका। अगला प्रश्न देखिएगा, पिताजी ने दो लीटर दूध खरीदा, निम्नलिखित पद में से विशेषण का आ, कौन सा प्रकार है? तो पहली चीज तो आपको ये पता होना चाहिए कि परिमाणवाचक और संख्यावाचक क्या होते हैं, बहुत ही आसान होता है। यदि परिमाणवाचक है तो हमें ऐसी वस्तु या ऐसा पदार्थ जिसको हम तौल सकते हैं, अगर हम तौलेंगे या नापेंगे लीटर से या जब हम उसको तौलते हैं तो उसको हम परिमाण में रखते हैं, और जिनको हम गिन सकते हैं उनको हम संख्या संख्या में रखते हैं। और इसमें भी इसके भी दो भेद होते हैं। जैसे अगर संख्या है तो अगर हमारा संख्या है तो क्या हम उसको गिन सकते हैं कि नहीं गिन सकते? अगर नहीं गिन सकते हैं तो अनिश्चय में आएगा, अगर गिन सकते हैं तो निश्चय में आएगा। यहाँ पे लीटर है, लीटर को दो लीटर दूध है, दूध को हम गिनते नहीं है जबकि हम नापते हैं, नापते हैं इसीलिए। दूसरी चीज ये दो लीटर है, दो लीटर दूध है, अच्छा दूध है इसी कारण ये परिमाण होगा। दूसरा दो लीटर है, इसको हम गिन सकते हैं, इसी कारण ये क्या हो जाएगा, निश्चय निश्चित परिमाणवाचक हो जाएगा। अगले देखिएगा, दिए गए शब्द में आपको संधि विच्छेद में सही विकल्प चुनना है। सोलहवां क्वेश्चन है रूपांतरण, सोलहवां क्वेश्चन है रूपांतरण। यहाँ पे हमें पहले यह पता होना चाहिए कि संधि कौन सी है।
मेरे प्रिय विद्यार्थियों, थोड़ा सा आप सब्र रखिए, हम आने वाले समय में संधि और विभिन्न परीक्षाओं से संबंधित हम हिंदी के एक टेस्ट सीरीज लेके आ रहे हैं, तो हम हम वहाँ पे आपको संधि और बाकी सब चीजों के बारे में काफी डीपली पढ़ाएंगे। यहाँ पे जैसे रूपांतरण दिया गया तो हमें आ देखना है कि यहाँ पे क्या लगा है, आ की मात्रा लगी है तो फिर ये क्या हो जाएगा, दीर्घ संधि हो जाएगी, और जब इसका विच्छेद करेंगे तो रूप प्लस अंतरण हो जाएगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगले हम बात करते हैं मनोयोग, तो ये थोड़ा सा सिंपल है, ये विसर्ग संधि में आती है और इसका उत्तर होगा मना प्लस योग। अगला देखिएगा, रमेश पढ़ रमेश पढ़ा लिखा है या नहीं, वाक्य में हमें ये देखना है कि क्या है, ये कौन सा वाचक है, इच्छावाचक है, आज्ञावाचक है, विधानवाचक है या संदेहवाचक है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा संदेह हो रहा है, रमेश पढ़ा लिखा है या नहीं। अच्छा, विधानवाचक बिल्कुल नहीं हो सकता, इच्छा बिल्कुल प्रकट नहीं हो रही, आज्ञा हम दे नहीं रहे हैं, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी, संदेहवाचक। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। चार चार वाक्य दिए गए हैं, इनमें से एक वाक्य सही है, ठीक है, सही वाक्य को चुनना है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, इसमें देखिएगा, कभी भी अगर आपको एरर फाइंड करना है या फिर आपको कोई भी वर्तनी फाइंड करनी है तो सबसे इसका एक आसान तरीका ये होता है कि आप एलिमिनेशन जो मेथड होता है, ठीक है, उस चीज को अपनाएं, क्योंकि इनमें हमेशा ऐसे प्रश्न दिए जाते हैं जो कि आपको हमेशा डाउट रहता है। तो जैसे उन्नीस वाला क्वेश्चन है, जैसे इसमें आपको ये चुनना है कि वाक्य में सही कौन सा है, तो वैसे इसका आंसर होगा बच्चे छत पर खेल रहे हैं, ठीक है, इसका आंसर ए होगा। सी नहीं होगा क्योंकि आपने यह कार्य करना है, याद रखिएगा कभी भी आपने यह कार्य करना है, हमने यह कार्य करना है, ठीक है, हमें जाना है, ये एक अवधि भाषा में हम यूज करते हैं जो कि गलत होता है। जैसे मैंने कहा कि हमने खेलना है, हमने खेलना मतलब मैं ये ये कह सकता हूं कि मुझे खेलना है, ये हमने एक अरबी है, नवाबों की भाषा है ये, जो कि गलत भी है। सबसे बेस्ट इसका आंसर होता है। आ, दूसरा देखिएगा, बच्चे घर पर हैं, ठीक है, ये भी गलत है। मैंने घर मैंने घर जा, घर जाता है, ये भी गलत है। अगला प्रश्न देखिएगा, वह बीसवां है, वहां देखिएगा वह तारों को देखता है, गलत है। अजय स्कूल पर नहीं है, ये भी गलत है। इसका आंसर होगा गंगा हिमालय से निकलती है, इसका आंसर सी हो जाएगा। आ, अगला प्रश्न देखते हैं, दिए गए अनुच्छेद का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें तथा रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। इसमें कुछ ज्यादा विशेष नहीं है, मैं डायरेक्ट ऑप्शंस पे आता हूं। यहाँ पे इक्कीस इक्कीस का आंसर डी होगा, संवाहक। बाईस का देखिएगा, बाईस का आंसर सी होगा, अवमान, अवमान का होता है अपमान करना, ठीक है, इसका आंसर होगा अपमान करना। और तेईस में देखते हैं, तेईस का आंसर होगा अपक्षय, अपक्षय का अर्थ होता है नाश करना, ठीक है। चौबीस में देखिएगा, चौबीस का आंसर होगा डी प्रस्फुटन, और इसका मतलब होता है प्रकट होना, खिलना, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से प्रथम तथा अंतिम अंश संख्या एक और छह के अंतर्गत दिए गए हैं। बीच वाले चार अंश य, र, ल, व के अंतर्गत बिना क्रम के चार अंशों के उचित क्रमानुसार व्यवस्थित कर उचित विकल्प चुने। तो पच्चीस में देखिएगा। अच्छा, इस प्रकार के कभी भी क्वेश्चंस आते हैं तो थोड़ा सा कुछ विद्यार्थी होते हैं कि इसको छोड़ने की कोशिश करते हैं, बहुत ही आसान प्रश्न होते हैं ये। सबसे पहले हमें इस बात को ध्यान रखना है कि कुल मिलाकर आत्मरक्षा, वैसे इसका आंसर देखिएगा, छात्रों की आत्मरक्षा के लिए सुरक्षा के तरीकों में के मामलों में महिला आयोग निपुण किया जाता है। इसका छब्बीस का आंसर होगा ए। सत्ताईस में देखिएगा, देश में छब्बीस में देखिए वहां पे छब्बीस, देश में संतुलित क्षेत्रीय विकास, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। अगले पे जाते हैं सत्ताईस क्वेश्चन, जब मित्र ने उसका सारा धन हजम कर लिया तो उसकी आंखें खुली, इस मुहावरे का अर्थ होगा, तो याद रखिएगा सच्चाई समझ में आना, ठीक है, होश में आना, डर जाना, नींद खुलना, ये सब नहीं होता है, ठीक है, सच्चाई समझ में आना। अगला देखिएगा छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ है, तो इसका होगा ए, पराजित कर देना। अगला देखिएगा भारत भारती वाक्य के रचयिता, ठीक है, भारत भारती वाक्य के काव्य के रचयिता हैं, इसका है मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। अगला देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा युग असंगत असंगत है, ठीक है, यहाँ पे हमें ये देखना है कि कौन सा इसमें ऐसा है जो कि जिसकी वह पुस्तक नहीं है, तो इसका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, विज्ञान गीता केशवदास। याद रखिएगा जो विज्ञान गीता इनकी नहीं है, जैसे रसक प्रिया है, कवि प्रिया है, ये जो भी पुस्तकें हैं वो केशवदास की हैं, ठीक है, तो इनकी विज्ञान गीता नहीं है, बाकी सब सही है। भैरवी रामायण तुलसीदास की है। अच्छा, भैरवी रामायण किस भाषा में है, तो आप ये बता सकते हैं अवधी में है, ठीक है। अगले प्रश्न, पद्यांश का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें तथा उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दें। इसको आप पढ़िएगा, इसके मैं डायरेक्ट उत्तर आपको बता रहा हूं। इकतीस का देखिएगा, इकतीस का उत्तर होगा ईश्वर को। बत्तीस में देखिएगा, कवि कैसे प्रकाश बनाना चाहता है, इसका उत्तर होगा डी, जिस जिसमें जिसमें मनुष्य सभी भेदभाव भुलाकर एक हो जाते हैं। तैंतीस में देखिएगा, तैंतीस का उत्तर होगा ए, कवि ने अखिल व्यक्ति का प्रयोग क्यों किया है, तो उत्तर होगा कवि समस्त विश्व के व्यक्तियों की बात करना चाहता है। चौंतीस में देखिएगा, कविता के किस अंश के तर्कहीन आस्था का उल्लेख हुआ है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ए, छूटे भय संशय अंधभक्ति।
छत्तीस में देखिएगा, माफ कीजिएगा पैंतीस, पैंतीस में देखिए, कवि ने कविता की पंक्तियों के अंत में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग क्यों किया है? तो इसका आंसर होगा इसमें कविता का सौंदर्य बढ़ता है, सी। अगले छत्तीस देखिए, कवि कविता का मूल भाव क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, विश्व परिवार की भावना। अगला देखिएगा, प्रेमी शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? तो याद रखिएगा प्रेमी शब्द का पर्यायवाची होता है यहाँ पे दुलारा, सॉरी पर्यायवाची नहीं है, माफ कीजिएगा, तो प्रेमी शब्द का पर्यायवाची नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा दुलारा। स्नेही, अनुरागी, प्रियतम, ये सब होते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रिय पति व मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ, पंक्ति में कौन सा स्थायी भाव है? तो इस में देखिएगा, इसमें स्थायी भाव शोक, इसमें शोक की भावना या अथवा दुख प्रकट हो रहा है, विस्मय बिल्कुल नहीं हो सकता, विस्मय होता है आश्चर्य, रति या प्रेम बिल्कुल नहीं होगा, और क्रोध तो बिल्कुल नहीं हो सकता। ठीक है, इसका आंसर सी हो जाएगा। आधा तीतर आधा बटेर मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो याद रखिएगा इसका होगा बेमेल तथा बेढंगा, आंसर डी हो जाएगा। छोटा बड़ा होना, सामंजस्यपूर्ण या रंग बिरंगा होना, ये आंसर नहीं होंगे। आधा तीतर आधा बटेर, ठीक है, ये आम बोलचाल भाषा में भी इसका प्रयोग होता है। चालीस क्वेश्चन देखिएगा, छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, इस वाक्य का मिश्र वाक्य में रूपांतरण क्या होगा? ठीक है, रूपांतरण क्या होगा? मिश्र वाक्य वो होते हैं जब किसी दो वाक्यों को जोड़ा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य में थोड़ा सा अंतर होता है। तो यहाँ पे हमें ये देखना है कि मिश्र वाक्य कौन सा है, तो इसका आंसर होगा ए, छात्रों ने परिश्रम किया और उत्तीर्ण हो गए। ठीक है, बाकी आप देखिएगा यहाँ पे ऐसा कोई भी नहीं है जिसमें आपका मिश्र मिश्र हो। एक चीज और देखिएगा, जैसे मैं इस इसकी बात करता हूँ, परिश्रम करने वाले छात्र उत्तीर्ण हो गए, जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, छात्र परिश्रम करके उत्तीर्ण हो गए। यहाँ पे हमसे पूछा है कि मिश्र वाक्य, ऐसे आ, ऐसा वाक्य कोई जिसमें दो क्रियाएं हो, ऐसा वाक्य जिसमें दो क्रियाएं हो और दोनों किसी न किसी संबंध समुच्चय बोधक शब्द से जुड़े हैं, और यहाँ पे समुच्चय बोधक और है और यहाँ पे दो वाक्य हैं, दोनों वाक्यों को जोड़ने वाला जो समुच्चय बोधक है, इसी कारण इसको मिश्र वाक्य कहा जाता है। बाकी आपके किसी भी वाक्य में ऐसा कुछ नहीं है, इसी कारण आंसर इसका हो गया ए।